आप इनका रिजल्ट देखिए इतने जादा सॉफ्ट और टेस्टी है कि आपके मुह में जाते ही खुल जाएंगे और आपने एक बार इस दही भल्ली को ट्राइ किया ना तो आप इसके दीवाने हो जाएंगे कैसे हैं आप सब आई हूप कि आप सब अच्छे होंगे और आज मैं आप लोगों साथ शेयर करने जारी हूं सॉफ्ट दही भल्ली की रेसिपी तो चली स्टार्ट करने से बनाना यहां पर मैंने एक कप उरत की डाल और दो कप मूंग की डाल को चार घंटी के लिए पाने में कोई नहीं आपको टू स्टू वन का रेशियो रखना है मतला एक कटूरी अगर आप उरत दाले रहे हैं तो दो कटूरी आपको मूं की डाल लेनी है इसे हम अच्छे से वाश कर लेंगे और भिगों के रख देंगे इसके बाद हम इसे डाल देंगे मिक्सिंग जार में और आपको पानी जादा नहीं डालना बहुत ही कम पानी यूज करके इसे आपको पीसना है तो यह कि मैस में सिफ दो बड़े चमच पानी डाल रही हूं अब हम इसे अच्छे से पीस लेंगे बिलकुल फाइन पेस्ट इसका बना लेना है और इसके बाद हम इसे किसी बड़ी सी प्लेट में ट्रांसफर कर लेंगे बड़ी सी प्लेट में थोड़ा एजी हो जाएगा इसे फेटने में तो यह देखे मैंने इसे पीस लिया है यह देखे बिलकुल फाइन पेस्ट इसका मैंने बनाया है और बहुत जादा पतला भी नहीं आप देख सकते इस बैटर को अब भी इस देखे मिर्च जईसा बारी चाट लिया है इसे डाल के अच्छे से भी अच्छे यह नहीं गिर रही है काफी फ्लफी हो गया है और इसका जो कलर है वह भी पूरा वाइट हो चुका है और चेक करने के लिए आप किसी कटोरी या फिर गिलास में पानी ले और इसमें थोड़ा से बैटर डाले अगर इस तरह से फ्लोट कर रहा है तो समझी आपने बिल्कुल प अगने के लायने टीन ही और को डाले लायन देल कि लिए और वर यह टो अपने और किप्की अफू कि और यह टेए sap hardest टो कि चुका यह टों कि अपनेखन बदेल इसने यह में दिंगर में भादने पर तरह खुने हो चलिकुकि ऐस अपने तरह से इंटियों जांग यह बेने इसे लाइट गोल्डेन उने तक फ्राइब करेंगे तो यहां पर बढ़ो के ऊपर बहुत प्यारा कलर आ गया तो इसे बाहर निकालेंगे इसे लाइट गोल्डेन ने साइड में रखेंगे अब इसका पानी करेंगे इसके लिए मैंने यहां पर गुंगुना पानी लिया है आपको बहुत साथा गरम पानी नहीं लेना है इसमें डालेंगे एक चमश नमक और आदा चोटा चमश अट करेंगे हींग इसे अच्छे से म आप उतने वड़े इस पानी में डाले और बाकी का जो है आप उसको जिप लोग बैग में बंद करके फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं तो यह कि मैंने आपर इसमे इतने वड़े डाल दी है इसे मरग देंगे कम से कम आदे गंटे के लिए और तब तक हम दही रेडी कर लेंग आपको इसी तरह से इसे चंणी से या फिर किसी मलमल के कपड़े से स्ट्रें करना है उससे बिल्कुल स्मूध रेडी होती है तो इसमें हम डाल देंगे डेड़ छोटे चमच पिसी हुई चीनी और नमक एट कर देंगे टेस्के अकॉर्डिंग इसे अच्छे से मिक्स और यहां पर जो दही है वो काफित थिक है तो इसकी कंसिस्टेंसी को एड़ेस्ट करने के लिए हम इसमें थोड़ा सा पानी एड करेंगे जिससे की जो दही है वो थोड़ी फ्लोईंग कंसिस्टेंसी में आ जाए पोरिंग कंसिस्टेंसी में यह देखिए बिल्कुल इसे से पदा चलता है कि यह कितने जादा सॉफ्ट है अब इसमें से थोड़ा थोड़ा से पानी निचोड की निकालेंगे आपको पूरा पानी इसमें से नहीं निकालना है अगर आप इसमें से पूरा पानी निचोड़ेंगे तो इनका जो शेप वह बिगड़ जाएगा साथ यहां प्रेखे पर दाल देगे दही जो हमने रखा ता ता आप देख सकते हो कि अधिक अभी जो कंसिस्टेंसी वह बिलकुल पॉफेक्ट है इसके उपड़ करेंगे थोड़ा सा मसाला मैंने यहां पर लिया है लालमिश पाओडर जीरा पाओडर काला नमक और चार्ट मसाला इसे मैंने मिक्स कर लिया है और इसके बार देंगे थोड़ी सी हरी चतनी जो की option अगर आपके पास हरी चतनी नहीं तो आप स्किप करें साथी में डाल देंगे खटी मेटी चतनी मैंने ये अमचूर की खटी मेटी चतनी बनाई है अगर आप दोनों चतनी का वीडियो चाहते हैं तो उसका जो लिंक है वो मैंनेचर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी ये दिखिए बहुत ही जादा सॉफ्ट और बहुत ही टेस्टी बने है दहीं वड़े आप जरूर ट्राइगा या आपको बहुत पसंद आएगा कि आपके मुह में चाहते ही खुल जाएगा ने से एक बार ट्राइगा तो सच में आप इसके दिवाने हो जाएंगे तो आप भी से ट्राइग करें और अपने फीडबैक में साथ शेयर करना बिल्कुल भी नभूलें मिलते हैं नेक्स रसीपी के साथ तिल देन बाबाई टे करें